सर, हम यहाँ पर पिछले 22 दिनों से बैठे हैं। सभी अध्यापक भर्ती परीक्षा और वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा के बीए Additional अभ्यर्थी, चयनित अभ्यर्थी हैं। सारे कट ऑफ को पार करके टॉप रैंकर्स स्टूडेंट यहाँ पर बैठे हुए। सरकार का कोई भी नुमाइंदा आज 22 दिन बीत जाने के बाद भी हमारे से बातचीत करने के लिए नहीं आया। ये राम राज्य की सरकार जब बनी थी तब हम लोगों को बहुत आशाएँ थी और इस सरकार ने विधानसभा चुनाव से पहले युवाओं के साथ में ये वादा भी किया था, जब हमारी सरकार आएगी तो हम युवाओं के साथ में न्याय करेंगे। लेकिन सर, आज 22 दिन बीत जाने के बाद भी सरकार का एक नुमाइंदा यहाँ जयपुर में बैठे हुए सरकार के सारे नुमाइंदे हमारी समस्या सुनने तक पाँच मिनट का समय निकाल कर भी नहीं आया। जो युवाओं के साथ रहते थे पहले, जब ये विपक्ष में थे, बड़ी बड़ी बातें करते थे, हम युवाओं के साथ में हैं, पेपर लीक हो रहे हैं कांग्रेस सरकार में, वो हो रहे हैं, युवाओं के साथ में अन्याय हो रहा है। जब इनकी सरकारें आई सर, बाईस बाईस दिन से धरने पर बैठे हैं, युवाओं की आवाज़ सुनने के लिए कोई तैयार नहीं। तो पिछली सरकार और इस सरकार में क्या अंतर हुआ? मुझे तो कुछ नहीं लग रहा है सर, क्योंकि जब पिछली सरकार में भी ऐसे ही धरने चल रहे थे, युवा परेशान थे अपनी मांगों को लेकर। आज भी सरकार, इसी सरकार, bjp सरकार में युवा अपनी मांगों को लेकर के परेशान है। तो सरकार के नुमाइंदों से, माननीय मुख्यमंत्री महोदय से, माननीय शिक्षा मंत्री महोदय जी से हमारा निवेदन है कि आप धरना स्थल पर आएँ। जो पीड़ित अभ्यर्थी यहाँ पिछले काफ़ी दिनों से धरना दे रहे हैं, उनकी बातों को सुनें और उन इनकी समस्याओं का तुरंत निस्तारण करवाएँ। एक आचार संहिता को हम लोग पार करके आए हैं, दूसरी आचार संहिता हमारे सिर पर मंडरा रही है। सभी अभ्यर्थियों की इसी बात की चिंता है, अगर लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लग जाती है तो हमारे तीन से चार महीने और डिले हो जाएगा। कब तक हम लोग वेट करें आखिरकार? पूरे पाँच सालों में एकमात्र वैकेंसी हुई है और उसी वैकेंसी की तैयारी करके सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर बैठे हुए हैं। पाँच साल से इसी वैकेंसी की तैयारी की है, उसके बाद में इनकी नियुक्ति रोक दी जाती है। इन लोगों को भी अगर विधायक, एक बार विधायक का चुनाव कोई जीत के आता है और विधायक जैसे ही जीत के आता है उसको ये डिले करवा दिया जाता है, आपकी सरकार नहीं बनेगी, आप वेट कीजिए, आपका मामला कोर्ट में चल रहा है यहाँ, तो इन लोगों को कैसा लगेगा? वही सेम मानसिक स्थिति यहाँ बैठे हुए विद्यार्थियों की है। सभी मानसिक रूप से बहुत परेशान है सर, क्योंकि जो एक पीड़ित अभ्यर्थी होता है उसकी मानसिक स्थिति को वो लोग जो बड़े बड़े अफसर वगैरह हैं या फिर नेता हैं वो नहीं समझ पा रहे हैं, जिसकी वजह से ही हम लोग यहाँ पीड़ा में हैं। तो उन नुमाइंदे हैं सरकार के, उनसे यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारी पीड़ा को समझें और हमारी समस्या का तुरंत हल करें, ताकि लोकसभा की आचार संहिता से पहले पहले हमें स्कूलों में पहुँचाया जा सके।
और हमें यहाँ 22 दिन हो गए सर आते हुए, घर वाले भी बहुत परेशान हो चुके हैं और अगली आचार संहिता लगने वाली है। ये नेता सिर्फ हमें आश्वासन पे आश्वासन देते हैं, सभी विधायकों के पास होकर हमारे जितने भी कैंडिडेट्स हैं ना सब होकर आ चुके हैं, लेकिन वहाँ से सिर्फ आश्वासन मिलता है। शिक्षा मंत्री के पास भी हम होकर आ चुके हैं और मुख्यमंत्री जी के पास भी हम होकर आ चुके हैं, सिर्फ आश्वासन मिल रहा है। और ये लोग, ये जितनी भी सरकारें आती हैं सर, नारी शिक्षा की बात करते हैं, क्या ये नारी शिक्षा की नारी ज़मीन पे बैठी है और हमें कोई भी मतलब हमें ज्वाइनिंग नहीं दे रहे। क्या हम इस दिन के लिए हम एजुकेशन या ना शिक्षा लेते हैं कि हमें अ, मतलब बेरोज़गारी का सामना करना पड़े। ये जो सरकारें हैं ना, हर चीज़ का मुद्दा बनाती हैं, कभी धर्म को लेके बनाती हैं, कभी किसी चीज़ का, लेकिन असल मुद्दा ना बेरोज़गारी है, जिसको ये सही नहीं कर पा रहे।
अगर ये इस तरह से चलता रहा ना तो ये लोकसभा चुनाव हारेंगे। अगर हमें इन्होंने ज्वाइनिंग नहीं दी तो इसका खामियाजा इनको भुगतना पड़ेगा सर।
सर हम लोग यहाँ पे बाईस दिन से धरने में बैठे हैं लेकिन सरकार की तरफ से कोई सुनवाई हमारी मांग को कहीं सीरियसली नहीं लिया जा रहा। बस आश्वासन आश्वासन कहते हैं लेकिन ये तो एक तो इस, इस तरह से बात होगी जैसे भूखा रोटी मांग रहा है खाना मांग रहा है पेट भरने के लिए और वो कहे हाँ आपको खाना देंगे आपको खाना देंगे ये तो उससे थोड़ी पेट भरेगा। भाई हमारी डिमांड है हमें ज्वाइनिंग दो। तो ये सारी चीज़ें जैसे फसल का बोते हैं बड़ी होती है कटने के तौर पे आए तो उसमें आग लगा रही है ये कंडीशन हो रही है। अभी आचार संहिता लग जाएगी तो हमारा कोई फैसला नहीं आएगा तो यही हुआ कि जो तैयारी की इतने इतने साल पाँच साल सात साल में एक भर्ती कंप्लीट हो रही उसमें भी ज्वाइनिंग नहीं मिल रही है। तो आचार संहिता पहले भी हम दस झेल चुके हैं आचार संहिता का फिर लग जाएगी तो फिर उसका पूरा मैटर ही शांत हो जाएगा। मतलब ये पक्की पकाई फ़सल है उसमें सरकार ने बस आश्वासन का नाम देकर के उसको आग जला दी। तो हम तो वैसे निठल्ले ही रह गए सारे बैठे बैठे। अब ये है ना धैर्य धैर्य होता है एक लिमिट होती है किसी चीज़ की। सहन शक्ति की बहुत सीमा होती है। अब युवा है हम लोग तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में ना आक्रोश है एक तरह से कि कहीं ना कहीं इतना परेशान ना करे सरकार, हमारी सूद ले, कहीं ना कहीं हमारी जो भावना है उसकी कदर करेगा, जो सहनशीलता से यहाँ बैठे हैं हम लोग, उस चीज़ को नोटिस करें। हमें आश्वासन नहीं चाहिए, यहाँ ज्वाइनिंग चाहिए सभी को। इस बात को नोटिस करे सरकार और only we want joining finally.
Sir मेरा नाम भजनलाल है और मैं इस नाम से भजनलाल सरकार से शर्मिंदा हो रहा हूँ क्योंकि मैं मेरे साथियों के साथ में इतने दिन से बैठा हूँ, वो मेरे से परेशान है कि आप अपना नाम ही चेंज कर लो अच्छा रहेगा, या सरकार को चेंज करो। हमारे को इस सरकार से इतनी उम्मीद थी, जब हम आए, ये सरकार आई थी तो हमारे को इतनी उम्मीद जगी थी कि कांग्रेस ने हमारे को नियुक्ति नहीं दी तो बीजेपी सरकार हमारे को नियुक्ति देगी। पर ये भजनलाल सरकार है, कहीं अपनी भजन मंडली में मस्त है और हमारे नाम को शर्मिंदा कर रही है। तो अभी मैं ये चाहता हूँ कि मेरे को मेरा आखिर नाम भी चेंज करना पड़ेगा इनके चलते। तो हमारे साथ ऐसा व्यवहार ना करे और हमारे को जल्दी से जल्दी नियुक्ति प्रदान करे। काफ़ी दिनों से बहनें परेशान हैं, दूर दूर से आती है। देखो आज एक बहन के चोट लगी है, तो ये सब छोटे बच्चे हैं घर में, ये ऐसी समस्याओं में ना उलझाएँ। अगर ऐसी समस्याओं में उलझाती है सरकार हमारे को, तो जैसे कांग्रेस को पटकनी दी थी वही लोकसभा चुनाव में इनको भुगतना पड़ेगा। तो मेरी उनसे गुजारिश है कि मेरे नाम को बदनाम ना करें और हमारे को जल्दी से जल्दी नियुक्ति दी जाए।